नमस्कार बच्चा लोग, बेटा लोग, बिटिया लोग, कैसे हो आप लोग। तो आज हम लोग Combination के अगले पार्ट पे हम लोग चल रहे हैं और उस पे जो बाकी जो प्रश्न बच गए थे उसकी प्रैक्टिस को आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए स्टार्टिंग करते हैं और पहला प्रश्न हम लोग माइंड ट्विस्टर से उठाते हैं जो हमने पिछली क्लास में दिया था और वहीं से शुरू करते हैं। ठीक है, तो माइंड ट्विस्टर वाले में कि कितने वर्ड्स विद या विदाउट मीनिंग बनाए जा सकते हैं जिसमें कि 3 वॉवेल हो और 2 कॉन्सोनेंट हो। ठीक है ना, किस वर्ड से, इनवॉलिड वर्ड में जितने भी लेटर है उन सभी से। ठीक है ना, तो इनवॉलिड वर्ड में जितने भी लेटर्स हैं उन सभी में से। ठीक है ना, तो यहाँ पर कुछ जहाँ पे बड़े आपके फैक्टोरियल्स आएंगे उनको हम उसी नोटेशन में आंसर दे देंगे और जहाँ पे कैलकुलेशन होगा वहाँ कैलकुलेशन कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे अगर आप देखें तो वॉवेल कितनी है, 1 2 3 और 4। आई ई ए ए आई ई ओ यू होता है ना, तो इसमें से 4 दे दिया ए के अलावा, तो वॉवेल कितने हैं बच्चों, 4 हो गए हैं। कॉन्सोनेंट की बात करें तो कॉन्सोनेंट कितने हैं, 1 2 3 4। ठीक है ना, 4 कॉन्सोनेंट हो गए हैं। तो क्वेश्चन में ये कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, 2 2 4 2 6 2 8, 8 लेटर है इन वॉलेट में, और जिसमें कि वॉवेल आपके 4 है आई ओ यू ई और 4 कॉन्सोनेंट है एन वी एल टी। तो क्वेश्चन में ये कह रहा है कि बताइए कि कितने तरीके से हम 3 वॉवेल और 2 कॉन्सोनेंट वाला एक वर्ड बनाए, मतलब 5 लेटर वर्ड बनाना है बच्चों आपको। तो 5 लेटर वर्ड बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जो 4 वॉवेल है उसमें से 3 वॉवेल चूज करना होगा, फिर जो आपके 4 कॉन्सोनेंट है उसमें से 2 कॉन्सोनेंट चूज करना होगा, तो ये 5 हो जाएंगे। तो टोटल नंबर ऑफ 20 पांचों को चूज करने का ये हो जाएगा। फिर पांचों को taking all at a time लेकर आप क्या कर लीजिए, अरेंज कर लीजिए, टेकिंग 5 एट अ टाइम यानी 5 फैक्टोरियल। ठीक है ना, तो ये हो जाएगा अरेंजमेंट। किसी को दिक्कत? तो क्या करेंगे, पुनः बोलेंगे, 4 में से पहले 3 वॉवेल लिए, हमारे पास 3 वॉवेल आ गए। फिर 4 कॉन्सोनेंट में से हमने कोई भी 2 कॉन्सोनेंट लिया, 2 कॉन्सोनेंट हमारे पास आ गए, और फिर क्या किया, उन पांचों को आपस में अरेंज कर दिया, उस पांचों को आपस में अरेंज कर दिया, 5 के पांचों को शफलिंग करके। तो यानी टोटल नंबर ऑफ अरेंजमेंट ये हो जाएंगे, 4 C3 निकालेंगे 4 आएगा, 4 C2 निकालेंगे 4 into 3 upon 2 into 1 आएगा, 6 अपॉन 2 हो जाएगा, 3 हो जाएगा, 5 फैक्टोरियल 120, तो 4 3 12, 1440 आंसर आ जाएगा। तो ये हम लोग का क्या हो जाएगा बेटा, इनवॉलिड वर्ड के लिए आंसर हो जाएगा। इसी तरह अगर अगला वाला बात करें तो देखो यहाँ पे how many words with या विदाउट मीनिंग हम बना सकते हैं। ठीक है ना, जिसकी मीनिंग निकले या ना निकले, जिसमें कि 2 वॉवेल हो, वॉवेल कितने चूज करने हैं बच्चों, 2, और 2 कॉन्सोनेंट चूज करने हैं, लेकिन वो भी इंग्लिश अल्फाबेट में से। तो इंग्लिश अल्फाबेट में वॉवेल कितने होते हैं, 5, और बाकी क्या हो जाएंगे कॉन्सोनेंट, 26 लेटर्स होते हैं ना, तो 5 हटा दीजिए तो 21 कॉन्सोनेंट हो जाएगा। तो 5 में से आपने कोई भी 2 2 आपने वॉवेल ले लिया और 21 कॉन्सोनेंट में से कोई 2 कॉन्सोनेंट ले लिया। टोटल आपके पास कितने आ गए बच्चों, 4 आ गए। जैसे पिछले वाले में क्या था, देखो 5 था, तो 5 फैक्टोरियल किए थे। तो अब क्या है, 2 और 2 लेंगे तो 4 आएगा, तो 4 फैक्टोरियल करेंगे और टोटल नंबर ऑफ वेज निकाल देंगे। तो ये 5C2 कितना आ जाएगा, 5 × 4 अपॉन 2 × 1, और 21C2 कितना आ जाएगा, 21 × 20 अपॉन 2 × 1, और 4 फैक्टोरियल कितना हो जाएगा बच्चों, 24 हो जाएगा। 4 फैक्टोरियल बच्चों कितना हो जाएगा, 24 हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से इसको करते हुए इसको हम लोग सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ठीक है ना। तो सिंप्लीफाई अगर करें बच्चों तो कितना आ जाएगा, तो बारी बारी से देख लीजिए। जहाँ पे देखो लंबे अगर होंगे ना बच्चों, पूरा बोलूंगा, जहाँ पे लंबे कैलकुलेशन होंगे कभी कभी वहाँ पे आपको क्या कर देता है, रियायत दे देता है। तो 5 दूनी 10 वो फैक्टोरियल में ही आंसर दे देता है। और ये कितना हो जाएगा, 10 बार हो जाएगा, तो ये 210 हो जाएगा और इंटू 24 हो जाएगा। तो बस आप यहाँ से 21 इंटू 24 तो जल्दी से कर ही सकते हो आप, ठीक है ना। 21 में मल्टीप्लाई कर दो 24 को, तो ये कितना आ जाएगा, 504 आ जाएगा, क्योंकि 480 हो जाएगा, 480 और 24, 480 और 24, बिल्कुल 504 आ जाएगा, 504 और 00 आ जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले वाले प्रश्न पे चलते हैं और बात करते हैं उस पर। ये how many words with और विदाउट मीनिंग बना सकते हैं, 2 वॉवेल और 3 कॉन्सोनेंट, एकदम वही क्वेश्चन है डॉटर वर्ड में। तो डॉटर वर्ड में देखेंगे तो कॉन्सोनेंट कितने, 1 और 2 और 3 और 4 और 5, तो कॉन्सोनेंट तो हो गए 5 और वॉवेल कितने हो गए, 1 2 और 3, तो वॉवेल हो गए 3। तो 3 में से आपको 2 वॉवेल लेने हैं और 5 कॉन्सोनेंट में से 3 कॉन्सोनेंट लेने हैं, 5 लेटर आ जाएंगे, पांचों को आपस में अरेंज कर लीजिए, तो ये हो जाएगा टोटल। तो 3C2 निकाल लीजिए। हम तीनों टास्क को देखो एक साथ परफॉर्म करना है, इसलिए मल्टीप्लाई कर रहे हैं बच्चों, ठीक है ना, तीनों को एक साथ परफॉर्म करना है, तो इस तरीके से हम लोग को इसको करना है। तो 3C2 अगर निकालो 3 हो जाएगा, 5C3 आपका हो जाएगा 5 इंटू 4 इंटू, या 5C3 को रिड्यूस कर लो जैसे कल बताया था 5C2 में, तो ये 10 हो जाएगा और 5 फैक्टोरियल 120 हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, 12 3 3600 आंसर आ जाएगा। तो आंसर कितना आ जाएगा बच्चों, 3600 आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगले वाले प्रश्न पे चलते हैं और बात करते हैं ये। अब ये सब चीज़ें तो आप लोग को मालूम ही होंगी, एटलीस्ट और एटमोस्ट, फिर भी हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। 5 आपका रेड है, 6 ब्लू है, 4 येलो बॉल है, 7 ग्रीन बॉल है और 6 ऑरेंज बॉल है, ठीक है ना। 4 बॉल को सेलेक्ट करना है, पुनः बोलूंगा 4 बॉल को सेलेक्ट करना है, ठीक है ना, एट रैंडम। तो 4 का यहाँ से सिलेक्शन करना, और कह रहा है कि उन 4 बॉलों का सिलेक्शन हम कितनी तरीके से कर सकते हैं ताकि उसमें कम से कम 2 येलो बॉल हों, यानी कि उन 4 में में जो 4 का सिलेक्शन कर रहे हो उन 4 में येलो बॉल की संख्या कम से कम कितनी हो, 2 हो, 2 से कम ना हो, लेकिन 2 से अधिक हो सकता है। तो एक बार हम इसको ग्राफिकली आपको अगर दिखा दें तो 0 हो जाएगा, 1 हो जाएगा, 2 हो जाएगा, 3 हो जाएगा और 4। तो कम से कम 2 येलो बॉल हो, 2 से कम ना हो, लेकिन 2 से अधिक हो सकता है, ठीक है ना। ओके, तो हम लोग इसमें हम लोग क्या कर लेंगे बच्चों, यहाँ पे हम कहेंगे येलो बॉल कितनी है बच्चों, 4 है, मतलब उस 4 येलो बॉल में से या तो आप 2 सेलेक्ट कर लो, या यानी प्लस हो जाएगा, या तो 4 में से 3 येलो बॉल लो, या 4 में से चारों येलो बॉल लो। और बेटा हर जगह आपको 4 बॉल का सिलेक्शन हर ऑप्शन में इंश्योर करना होगा, क्योंकि 3 ऑप्शन बन रहे हैं जिसमें कि 2 येलो होगा, 3 येलो होगा, 4 येलो होगा, और हर ऑप्शन में आपको 4-4 बॉल का सिलेक्शन भी इंश्योर करना होगा। तो यहाँ पे हमें 2 और सेलेक्ट करना होगा, यहाँ पे हमें 1 और सेलेक्ट करना होगा, और यहाँ पे 1 भी नहीं। और किससे, येलो के अलावा जो बच गया 6 5 11, 11 और 7 18, और 18 और 6 24 से, तो 24 में से कोई 2, 24 में से कोई 1 और 24 में से 1 भी नहीं। अब यहाँ सिंप्लीफाई कर लीजिए तो ये आपका आंसर हो जाएगा। सिंप्लीफिकेशन आप पे छोड़ दिया जाए तो ये आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है ना। आप सभी लोग सॉल्व करके मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा सभी का। इसे मैं 4 पार्ट करा रहा हूँ, ठीक है ना। देख का कैलकुलेशन आप लोग चेक करिएगा, ठीक है ना। और नहीं तो आप कहिए तो हम सॉल्व कर दे भाई, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो सॉल्यूशन भी किया जा सकता है। तो यहाँ से 4C2 आप कर लीजिएगा, एक मैं करके दिखा रहा हूँ। 4C2 करेंगे तो 4 × 3 अपॉन 2 × 1 हो जाएगा 6, और 24 × C2 करेंगे तो 24 24 ये हो जाएगा 12, 12 अपॉन C2 होगा ना, तो 12 × 23 हो जाएगा। और फिर 4C2 निकालेंगे, 4 × 4C2, यहाँ 4C3 होगा ना बच्चों, यहाँ 4C3 हो जाएगा ताकि 4 पूरा हो जाए। तो 4C3 4C1 4 हो जाएगा और 24 24 हो जाएगा, फिर ये 1 हो जाएगा और ये भी 1 हो जाएगा। तो आपका उतना ज़्यादा टफ कैलकुलेशन नहीं है, ठीक है ना। तो आपका 23 23 230 230 और 23 दूनी 46, इसको जोड़ लीजिए, ठीक है ना। 276 हो गया, 12 गुणे 23 और इसमें 6 मल्टीप्लाई कर लीजिए, 6 दूनी 12, 6 सत्ते 42 और 6 4 36 हो जाएगा। तो ये 6 हो जाएगा, 3 2 5 हो जाएगा, 4 2 6 हो जाएगा और ये 1 1656 हो जाएगा। कैलकुलेशन देख लेना बच्चों आप लोग, 1656 हो जाएगा इसका कैलकुलेशन। एक बार आप लोग कैलकुलेशन चेक कर लीजिएगा, ठीक है ना। कोई दिक्कत होगी तो बताइएगा आप हमें, ठीक है ना। तो इसका क्या हो गया, 1656 is the correct. 24 चौका 96 हो गया और प्लस 1 हो गया। तो इसमें क्या करिए, 97 जोड़ दीजिए भैया 1656 में, यानी कितना आ जाएगा 1753, 1753 आपका आंसर हो जाएगा। और बाकी आगे का जो इसमें पार्ट कराने जा रहा हूँ उसका अब सी आप सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। उसका सी क्या करेंगे आप सॉल्व करेंगे। चलिए अगले वाले में चलते हैं जी। अब इसमें क्या कह रहा है, कम से कम एक ग्रीन बॉल हो, तो मिनिमम कितना होगा, 0, और मैक्सिमम कितना होगा आपका 4, क्योंकि 4 बॉल सेलेक्ट करनी है। और इन बिटवीन कितना होगा बच्चों, 2, 3 और 4 भी होगा, तो 1 2 3 4 होगा, 1 2 3 और 4 हो जाएगा। तो कह रहा है कम से कम 1 हो, यानी 1 से कम ना हो, लेकिन 1 से अधिक हो सकता है। कौन सी बॉल बेटा, ग्रीन कलर की बॉल। तो ग्रीन कलर की बॉल कितनी है, 7। तो दो तरीके हैं, या तो आप सात ग्रीन में से एक ले लीजिए, पहला तरीका बता रहा हूँ, फर्स्ट मेथड, ठीक है ना। या तो 7 में से 2 ले लीजिए, या तो 7 में से 3 ले लीजिए, या तो 7 में से क्या करिए 4 ले लीजिए। और बाकी जो बॉल्स बच रही हैं, जैसे यहाँ पे और कितना लेना होगा 4 पूरा करने के लिए 3, यहाँ पे कितना और लेना होगा 2, यहाँ पे कितना और लेना होगा 1, यहाँ पे कितना और लेना होगा 1 भी नहीं। वो ग्रीन के अलावा जो बच रहे हैं उनमें से ले लेंगे। तो ग्रीन के अलावा कितने बच रहे हैं, 6 5 11, 11 और 4 15, 15 और 6 21, 21 टोटल 28 बॉल है, तो बाकी 21 में से ले लेंगे। तो 21 C3, 21 C2, 21 C1 और 21 C0। या और दूसरा मेथड क्या है, सेकेंड मेथड आप ये कर सकते हैं कि बच्चा टोटल नंबर ऑफ अगर सिलेक्शन आप निकाल लो तो टोटल बॉल कितनी है, इन सबको गिने तो टोटल बॉल आपकी 28 है, तो 4 बॉल का सिलेक्शन टोटल कितना हो सकता है 28 C4। और उनमें से केवल आपको क्या नहीं चाहिए, ये 0 ग्रीन बॉल, यानी नो ग्रीन वाला आप माइनस कर दीजिए। नो ग्रीन मतलब ग्रीन के अलावा अगर आप अदर बॉल ले रहे हो 21, तो इस 21 में आपका एक भी ग्रीन नहीं होगा ना, तो इनमें से जो 4 बॉल सेलेक्ट करने का वेज है उसको बच्चों यहाँ से क्या कर दो, माइनस कर दो, तो 21 C4 हो जाएगा। तो इन दोनों में से किसी को भी कर सकते हो। तो ये और करके बता दिया है। प्रोबेबिलिटी पूछेगा तो डिवाइड करेंगे। मंडे को बच्चों ध्यान देना, मंडे को प्रोबेबिलिटी कराऊंगा, उसमें हम लोग प्रोबेबिलिटी का काम कर लेंगे, ठीक है ना। अगला वाला क्वेश्चन, अब इसमें क्या कह रहा है, एटमोस्ट 2 ब्लू हो जाए, तो ब्लू कलर की कितनी बॉल है बच्चों, 6 है, तो वही है कि मिनिमम 0 हो जाए, मैक्सिमम 4 हो, यानी इन बिटवीन 1 2 और 3 भी हो सकता है। तो क्वेश्चन में ये कह रहा है कि अधिक से अधिक, एटमोस्ट मतलब अधिक से अधिक 2 ब्लू हो, यानी 2 से अधिक ब्लू बच्चा नहीं लेना है, लेकिन 2 से कम ब्लू तो हम ले सकते हैं ना, 2 से कम ब्लू कर लिया तो ये हो जाएगा। तो इसका मतलब ब्लू 6 है, मतलब एक भी ब्लू ना लो, या आप एक ब्लू लो या आप 2 ब्लू लो। तो यहाँ 4 पूरा करने के लिए, यहाँ 4 पूरा करने के लिए और यहाँ 4 पूरा करने के लिए, ब्लू के अलावा जो बच रहे हैं उनमें से लेंगे 5 4 7 6, यानी कितने बच रहे हैं, 22 बच रहे हैं। 5 4 9 7 16, 16 6 22, ठीक है ना। तो 22 में से 4 ले लीजिए, 22 में से 3 ले लीजिए, 22 में से C2, एक हमने सॉल्व करके बताया ना, उसी तरीके से आप इन सबको सॉल्व करेंगे, ठीक है बच्चों। अगला वाला प्रश्न चले और उससे बात करें हम लोग। इसी तरीके से एटमोस्ट 3 ऑरेंज, तो इसमें देखो शॉर्ट ट्रिक कैसे लग जाएगा, 0 1 2 3 और 4। तो कह रहा है अधिक से अधिक 3 ऑरेंज हो, यानी 3 से अधिक ना हो, लेकिन 3 से कम क्या हो सकता है, हो सकता है। तो काम करते हैं टोटल नंबर ऑफ सिलेक्शन में से जो 28 बॉल है C4, उसमें से जैसे यहाँ पे हम लोगों ने किया है कि टोटल में से जब ये वाला हटाया तो एटलीस्ट वाला आया था ना, एटलीस्ट वाला आया था जो यहाँ पे लिखा हुआ है, तो उसी तरीके से इसको भी कर देते हैं। तो एटलीस्ट वाला आ गया था, ठीक है ना, तो उसी तरह से इसको भी कर देते हैं। तो टोटल में से हम क्या करें, 4 की चारों ऑरेंज, 4 ऑरेंज, 4 ऑरेंज यानी कि ओनली ऑरेंज वाली कंडीशन हम क्या कर दें, ओनली ऑरेंज वाली कंडीशन माइनस कर दें। तो ऑरेंज कितने, 6, 6 C4 को हम माइनस कर दें किसमें, टोटल में से। तो 28 C4 में से आप 6 C4 minus कर दीजिए, तो ये एटमोस्ट 3 आ जाएगा। यानी कि एटलीस्ट 1 बोले तब आप माइनस वाला कॉन्सेप्ट लगा सकते हो, और एट मोस्ट n-1 बोले जहां पे n select किए जाने वाले बॉल की संख्या होगी। ठीक है बच्चों, इतना ये हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। अब इसमें क्या दे दिया, एकदम इसी तरीके से आपको चल लेना है, ठीक है ना। एक ग्रुप है बच्चों जिसमें कि 4 लड़कियां हैं और 7 लड़के हैं, ठीक है ना। कितनी तरीके से 5 मेंबर की टीम को सेलेक्ट किया जा सकता है जिसमें एक भी लड़की ना हो। ऑब्वियस सी बात है, एक भी लड़की ना हो यानी सबके सब क्या हो, लड़के हो। तो यानी 7C5 हो जाएगा, और रिड्यूस करके इसको 7C2 लिख सकते हो ना, 7 और 5 का अंतर, तो 7 × 6 अपॉन 2 × 1 हो जाएगा, और 7 3 कितना आ जाएगा बच्चों, 21 आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। आंसर कितना आ जाएगा, 21 आ जाएगा। अगले वाले में देखते हैं दूसरा वाला पार्ट इसका। अब क्या कह रहा है, कम से कम 3 लड़कियां हों, तो कितने का सिलेक्शन करना, 5 का, यानी मिनिमम 0 और मैक्सिमम 5 हो सकते हैं। तो 1 भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है, 3 भी हो सकता है और 4 भी हो सकता है। तो क्वेश्चन में क्या है, कम से कम 3 लड़कियां हो, लेकिन 3 से कम लड़कियां बच्चों ना हो। देखो अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज आ रही है, 3 से अधिक तो हो सकता है, तो लड़कियां कितनी हैं, 4 है ना, यानी हम अगर सेलेक्ट करना चाहें तो मैक्सिमम कितनी लड़कियों को सेलेक्ट कर सकते हैं, 4 को। 5 की पॉसिबिलिटी तो बन रही है, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि लड़कियां अधिकतम कितनी हम सेलेक्ट कर पाएंगे, 4 ही कर पाएंगे, 4 से अधिक नहीं जा पाएंगे, तो 5 is not possible. तो यानी कि या तो 4 में से हम 3 लड़कियां लें, या यानी प्लस 4 में से चारों लड़कियां लें, और यहाँ पे 5 पूरा करने के लिए 2 और यहाँ 5 पूरा करने के लिए 1, क्या लेना पड़ेगा, लड़कों में से। लड़के कितने हैं, 7, तो 7C2 और 7C1, बस सॉल्व कर लेंगे सिंपल सा, ठीक है ना। तो यहाँ से क्या कर लेंगे, 4C1 4 हो जाएगा, 70 ये 21 हो जाएगा, और ये 1 हो जाएगा, और ये 7 हो जाएगा, तो ये 4 और ये 84 और ये प्लस 7 4 11, 91 आंसर आ जाएगा। तो 91 पॉसिबिलिटी होगी, ठीक है ना। अब अगला वाला बड़ा बढ़िया जबरदस्त वाला कॉन्सेप्ट वाला आ रहा है, तो जिसमें दोनों को एटलीस्ट 1 करना है। इसमें क्या लिखा है कि 4 लड़के और 7 लड़कियां और 5 का सिलेक्शन करना है, और इसमें बोल दिया कितने सिलेक्शन बनेंगे अगर लड़के भी कम से कम एक हो और लड़कियां भी कम से कम एक हो। तो आइए पहले लड़कों को कम से कम एक करते हैं, यानी लड़कों की संख्या कम से कम कितनी हो, एक, एक से कम ना हो, लेकिन एक से अधिक हो सकता है। यानी 7 में से हम एक लड़का सेलेक्ट कर ले, या 7 में से हम 2 लड़का सेलेक्ट कर ले, या 7 में से हम 3 लड़कों को सेलेक्ट कर ले, या 7 में से हम 4 लड़कों को सेलेक्ट कर ले, या 7 में से हम क्या करें, पांचों लड़कों को सेलेक्ट कर लें।
तो यहाँ पे हमें <coughs> सॉरी, तो यहाँ पे पहले हमने लड़कों को एटलीस्ट 1 किया, कम से कम एक, एक से कम नहीं लेकिन एक से अधिक कर दिया है। अभी काम करते हैं, लड़कियों को पहले देख लें तो फिर लड़कियों को एटलीस्ट 1 देखेंगे। तो यहाँ पे 5 पूरा करने के लिए 4 चाहिए, यहाँ पे 5 पूरा करने के लिए 3 चाहिए, यहाँ 2 चाहिए, यहाँ 1 चाहिए और यहाँ 1 की भी जरूरत नहीं है। तो पूरा करने के लिए हमें किसको लेना पड़ेगा, लड़कियों को। 4 हैं, 4 में से 4 लड़कियाँ, 4 में से 3 लड़कियाँ, 4 में से 2 लड़कियाँ, 4 में से 1 और 4 में से 0। तो बच्चों अगर हम लोग देखें तो इस डायरेक्शन से अगर चले, हम लेफ्ट टू राइट चले तो लड़के एटलीस्ट 1 हो रहे हैं, बॉयज एटलीस्ट 1 हो रहे हैं। और अगर लड़कियों को एटलीस्ट 1 करना हो तो 0 लड़कियां नहीं होनी चाहिए ना। इसका मतलब अगर इसको अगर हम हटा दें तो यहाँ से ले यहाँ तक अगर देखें तो एटलीस्ट 1 गर्ल्स हो जाएंगी। तो एटलीस्ट 1 क्या हो जाएंगी, एटलीस्ट 1 यहाँ से गर्ल्स भी हो जाएंगे। तो क्या करते हैं, वो वाला पोर्शन हटा देते हैं। तो देखो इस वाले में अब आपका लड़के भी कम से कम एक है, एक से कम नहीं लेकिन एक से अधिक है, और लड़कियां भी कम से कम एक है, एक से कम नहीं एक से अधिक है। तो पुनः ध्यान दीजिएगा, अगर आप इधर से चले तो कम से कम एक लड़का एक से कम नहीं है, एक से अधिक एक है, 2 है, 3 है, 4 है। और इधर से देखें तो लड़कियां कम से कम एक है, एक से कम नहीं है लेकिन एक से अधिक एक है, 2 है, 3 है और 4 है। तो लड़के भी एटलीस्ट 1 हो गए, लड़कियां भी एटलीस्ट 1 हो गई। अब इसको आप सिंप्लीफाई करके आंसर भी बता सकते हो फटाफट। 7 C1 7 हो जाएगा, 4 C4 1 हो जाएगा, NCN 1 होता है ना, 7 C2 हो जाएगा 21 और 4 C3 4 C1 1 हो जाएगा, 7 C3 हो जाएगा, 7 इंटू 7 C3 calculate करिए, 7 6 और 5 को 6 से डिवाइड करिए, 35 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 35 हो जाएगा। और 4 C2 कितना हो जाएगा बच्चों, 4 इंटू 3 अपॉन 2, 3 दूनी 6 हो जाएगा, 7 C4 हो जाएगा, फिर से 7 C3 और ये 35 आ जाएगा, और 4 C1 कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। तो ये 7 प्लस 21 प्लस 180 में आप जोड़ दीजिए, 6 पंजे 30 तो 210 हो जाएगा, 6 त्रिक 18, 180 हुआ, 6 पंजे 30, 180 में 30 जोड़ दीजिए 210 और 35 चौक का 140 हो जाएगा। अब इन सबको जोड़ दीजिए तो ये हो जाएगा 200, 300, 350, 350, 350, 370, 388। तो आंसर कितना हो जाएगा बच्चों, 388 आंसर हो जाएगा। कैलकुलेशन देख लेना इसका, ठीक है ना। अगले वाले में चलते हैं। अब क्या करते हैं, प्लेइंग कार्ड का डिटेल ले लेते हैं और प्लेइंग कार्ड के डिटेल में हम लोग देख लेते हैं कि कितनी चीजें हैं जिसको कि यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि प्रोबेबिलिटी में भी इसका यूज होगा, ठीक है ना। कि टोटल कितने पत्ते होते हैं, पहले तो ऐसे ओरल देख लो, सुन लो, तो उसके बाद हम क्या करते हैं उसको और डिटेल करते हैं। टोटल कितने पत्ते होते हैं बच्चों, टोटल 52 प्लेइंग कार्ड्स होते हैं ना, ओके। और उसमें कौन से दो कलर होते हैं, एक रेड होता है और एक ब्लैक होता है ना, तो ग्रीन होता है ना तो ब्लू, ये सब मत कर देना, ठीक है ना। एक आपका रेड होता है और एक क्या होता है बच्चों, ब्लैक होता है, ठीक है ना। तो रेड की संख्या कितनी होती है, 26, और ब्लैक की संख्या कितनी होती है, 20।
6, दोनों बराबर होते हैं, 26 26 52। और 26 में देखो दो आपके सूट्स होते हैं, एक डायमंड होता है, एक हर्ट होता है, 13 13, और वहाँ पे स्पेड होता है और क्लब होता है 13 13। अब फिर इन 13 की डिटेल लोगे तो इन 13 में 9 डिजिट कार्ड होते हैं, 3 फेस कार्ड होते हैं जिन पे चेहरे बने तो, और एक इक्का होता है, इस कार्ड होता है। तो यहाँ पे अगर हम डिटेल देना चाहें तो देखो ये रहा डिटेल, तो मैंने एकदम पूरी डिटेल यहाँ पे आपको दे दी है, छिप तो नहीं रहा है, एक बार देख लेते हैं, नहीं छिप नहीं रहा है। तो यहाँ से अगर हम लोग देखें तो इसको हम 52 को क्या बोलते हैं बच्चों, डेक ऑफ कार्ड बोलते हैं। ध्यान देना ये प्रोबेबिलिटी में यूज होगा, इसलिए ना इसको आज वाले लेक्चर को थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा और समझ लीजिएगा, ठीक है ना। अब इसमें क्या कह रहे हैं कि दो कलर्स होते हैं जिसमें 26 रेड होते हैं और 26 ब्लैक होते हैं, 4 सूट्स होते हैं, हर्ट होता है, डायमंड होता है, क्लब होता है और स्पेड होता है। नोटेशन आप लोग देख रहे हैं। और इन 13 की डिटेल क्या होती है, 13 में आपके 9 डिजिट कार्ड होते हैं, 3 फेस कार्ड होते हैं और एक इक्का होता है। इनको हम रैंक ऑफ the card बोलते हैं। और अगर फेस कार्ड में बच्चों अगर इस कार्ड को इंक्लूड कर लेते हो तो उनको हम एक इज्जतदार पत्ता नहीं ऑनर्स कार्ड के नाम से बुलाते हैं, क्योंकि इनकी वैल्यू क्या रहती है, डिजिट कार्ड की वैल्यू से ज्यादा होती है, ठीक है ना। तो बच्चों ये बताओ, हर सूट्स के अगर 9 डिजिट कार्ड है तो टोटल डिजिट कार्ड कितने हो जाएंगे, 36 डिजिट कार्ड हो जाएंगे 52 में। हर सूट्स में अगर 3 फेस कार्ड हैं तो टोटल फेस कार्ड कितने हो जाएंगे बच्चों, 12 फेस कार्ड हो जाएंगे। और 4 अगर ऑनर्स कार्ड है तो टोटल ऑनर्स कार्ड वैसी ही तरह है, 4 चौके 16 हो जाएंगे, लेकिन एक इक्का है तो टोटल इक्के कितने हो जाएंगे, 4। तो इस ट्री डायग्राम को ध्यान में रखिएगा जो अभी आपके सामने डिटेल्स रखा है प्लेइंग कार्ड का, क्योंकि इसकी बार बार जरूरत पड़ेगी आपको, ठीक है ना, इसकी बार बार जरूरत पड़ेगी आपको काम करने के लिए, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं बच्चों और अगले वाले प्रश्न को इस पे जो बेस्ड है सारे देखते हैं। तो बारी बारी से देख लिया जाए बच्चों। देखो तो इसमें क्या दे दिया गया है, ये वाला, इसमें क्या लिखा गया है बच्चों कि नंबर ऑफ वेज जो चूज करने का है 4 कार्ड का, कहाँ से, पैक ऑफ 52 प्लेइंग कार्ड है, और कार्ड्स चूज करने तो पहले तो ये पूछ लिया है what is the number of ways of choosing 4 cards from pack of 52 playing cards in how many of these. तो सबसे पहले तो ये पूछ लिया है, यहाँ कॉमा अगर करें तो सबसे पहले कि 52 में से 4 हम कितनी तरीके से चूज करते थे, कितने हैं, 52 C4 हो गया। अब कह रहा है इन सारे सिलेक्शन में ऐसे कितने सिलेक्शन है जिसमें कि 4 कार्ड एक ही सूट के हों। तो बच्चों ये बताओ एक ही सूट के करने हैं तो सूट्स कितने होते हैं, ध्यान दीजिएगा सूट्स कितने होते हैं, अगर आप ध्यान दें तो सूट्स होता है आपका सूट्स कितने होते हैं, 4 होते हैं, कलर 2 होते हैं। आपका एक काम करते हैं ऐसे ही बना दो, कोई दिक्कत नहीं है। आपका एक होता है आपका डायमंड होता है, डायमंड, हर्ट, स्पेड और क्लब, और ये सबके कितने होते हैं, 13 13 पत्ते होते हैं। कितने कितने होते हैं बच्चों, 13 13 पत्ते होते हैं। और क्या कह रहा है कि 4 कार्ड्स दो सबके सब क्या हो, सेम सूट के हो, सेम सूट के हो यानी 4 के 4 हो, या तो डायमंड हो या तो, अब 4 ऑप्शन है हमारे पास, या तो 4 के 4 हो डायमंड हो, या तो 4 के 4 हो हर्ट हो, या तो 4 के 4 हो स्पेड हो, या तो 4 के 4 हो क्लब हो। यानी 13 में से 4, 13 में से 4, 13 में से 4 और 13 में से बच्चों 4, और सब क्या है, ऑप्शन आ रहा है कि या तो चारों डायमंड हो, या तो चारों हर्ट हो, या तो चारों स्पेड हो, या तो चारों क्लब हो, या मतलब क्या करना है बच्चों, प्लस कर लेना है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा प्लस, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो आंसर आ जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा आपका 4 टाइम्स ऑफ 13 C4। इसको सिंप्लीफाई करना चाहें 4 into 13 into 12 into 11 into 10 upon 4 factorial कितना हो जाएगा 24, 4 6 24, 6 दूनी 12। तो 13 गुणे क्या कर लो बच्चों, 22 कर लो, 13 दूनी 26, 13 दूनी 26, 6 6 2 8, 2860 सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है ना। इतने सिलेक्शंस हो जाएंगे, ठीक है बच्चों। टोटल कितने हो जाएंगे, 2860 सिलेक्शन हो जाएंगे। तो सूट्स हमारे कितने थे, 4 थे। इतनी बात क्लियर है बच्चों, मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम इसको देखेंगे, ठीक है ना। अगले वाले में देखते हैं दूसरे पार्ट में क्या है। अब कह रहा है जो 52 C4 आपने सिलेक्शन किया है उनमें से ऐसे कितने सिलेक्शंस हैं, उनमें से ऐसे कितने सिलेक्शन है जिसमें कि 4 कॉर्ड चारों अलग अलग सूट्स के हों। तो बच्चों ये बताओ हम लोग के पास सूट्स के क्या क्या थे, अभी भी हम लोगों ने बात की ना, सूट्स क्या क्या थे, डायमंड है, हर्ट है, स्पेड है और क्लब है। तो 13 तो डायमंड है, ठीक है ना, 13 आपका हर्ट है और 13 आपका स्पेड है और 13 आपका क्लब है। तो इसमें से क्या हो जाएगा, तो इसमें ये बोल दिया है कि चार के चारों अलग अलग सूट क्यों हो। बच्चों ये बताओ, अपने आप से पूछो, ये कब पॉसिबल है, जब हर सूट का एक एक कार्ड लिया जाए और एक साथ टास्क परफॉर्म किया जाए, ठीक है ना। अब यहाँ ऑप्शन नहीं बनेगा, अब हमें क्या करना होगा, एक डायमंड भी लेना पड़ेगा, एक हार्ट भी लेना पड़ेगा, एक स्पीड भी लेना पड़ेगा और एक क्लब भी लेना पड़ेगा। यानी 13 C1 and 13 C1 and में मल्टीप्लाई करते हैं, 13 C1 and 13 C1 and में क्या करते हैं बच्चों, मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये कितना हो जाएगा, 4 टाइम्स ऑफ 13 C1, ठीक है ना। 4 टाइम्स ऑफ क्या हो जाएगा, 13 C1, और 13 क्या होता है, 13 C1 क्या हो जाएगा बच्चों, 13 हो जाएगा। NC1 की वैल्यू n होती है ना, तो 13 चौका केवल और केवल 52 सिलेक्शंस आएंगे। केवल कितने सिलेक्शंस आएंगे बच्चों, 52। अच्छा मल्टीप्लाई है, सॉरी मल्टीप्लाई है तो 4 टाइम्स नहीं होगा, पावर क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, यानी कि 13 का पावर 4 हो जाएगा, ठीक है ना। मल्टीप्लाई नहीं, ऐड नहीं है, तो 13 का पावर कितना हो जाएगा बच्चों, 4 हो जाएगा, ठीक है ना। 13 का पावर कितना हो जाएगा, 4। तो 13 गुणे 13 गुणे 13 गुणे 13 कर लीजिएगा, यानी 169 गुणे 169 कर लीजिएगा। अब 169 में 169 मल्टीप्लाई कर लो, तो 169 का स्क्वायर अगर करना है तो आप बेस 17, बेस क्या कर लीजिए, बेस आप 170 भी ले सकते हैं, तो बेस 170 से भी हो जाएगा। तो चलो बेस 170 ले लेते हैं, स्क्वायरिंग याद होगा ना बच्चों आपको, तो बेस 170 ले लेते हैं, दोनों में कितना अंतर है, 1, ठीक है ना। तो एक हम कम कर देंगे 168, और इसमें क्या करेंगे फिर बेस से मल्टीप्लाई करेंगे, तो 168 में आप मल्टीप्लाई कर दीजिए 170, ठीक है ना। तो 168 में अगर 170 मल्टीप्लाई करेंगे, अगर 17 का पहाड़ा आ रहा है तो 17 का पहाड़ा पढ़ के फटाफट आप लिख लीजिए, ठीक है ना, 28560। फिर ये जो डिफरेंस है उसका स्क्वायर कितना है, 1 है, तो 28561, तो ये हो जाएगा 28561, ये आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा। कैलकुलेशन आप लोग अपने लेवल पे चेक कर लीजिएगा, ठीक है। अगले वाले प्रश्न पे चलते हैं और उस पर बात करते हैं बच्चों। पुनः बोलूँगा कि आपको हम मंडे में प्रोबेबिलिटी स्टार्ट करेंगे जिसमें इन सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा यूज़ होगा, तो बेसिक रहेगा प्रोबेबिलिटी का, तो उस दिन इस क्लास को करना मत भूलना, ठीक है ना, मंडे को। तो अगला वाला आ जाते हैं ये। अब क्या कह रहा है कि ये जो आप चार कार्ड निकाल रहे हो ना 52 पत्तों में से, 52 से 52 C4 में से, 52 C4 से, उनमें से ऐसे कितने आपके सिलेक्शन है जिसमें कि चार के चारों आपके फेस कार्ड हो। तो बच्चों ये बताओ टोटल फेस कार्ड कितने हैं, टोटल फेस कार्ड कितने हैं। अब अगर हम लोग बात करें तो टोटल 4 सूट्स हैं। टोटल कितने सूट्स हैं, 4 से डायमंड है, हार्ट है, स्पेड है और क्लब है, ठीक है ना। तो 4 तो आपके डायमंड, 3 फेस कार्ड होते हैं ना सूट के, 3 इसके हो जाएंगे, 3 इसके हो जाएंगे, 3 इसके हो जाएंगे, 3 इसके हो जाएंगे, यानी टोटल कितने हो जाएंगे, 12 आपके फेस कार्ड होंगे। कितने, 12 फेस कार्ड होंगे। तो टोटल 12 फेस कार्ड है, तो हमें कितना हो जाएगा, 12 में से 4 निकाल लेना है। तो बस 12 into 11 into 10 into 9 upon कितना हो जाएगा, 4 इंटू यानी 24 कर दो ना, सीधे लिख दो। तो 12 से 2 बार, 2 से 5 बार। अब आपको क्या कर लेना है, 11 गुणे 9 5 45, 11 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 5 5 4 9 और 4, 495 क्या आ जाएगा सिलेक्शन, आंसर आ जाएगा। ठीक है बच्चों, इस तरीके से आप इसको देख सकते हो और समझ सकते हो। अगले वाले प्रश्न पे चले बच्चों और इसको देखते हैं, ठीक है। तो ये रहा, What is the number of ways of choosing, ध्यान दीजिएगा, what is the number of ways of choosing 4 cards from a pack of 52 playing cards in how many of these 2 are red cards and 2 are black card। ठीक है ना, तो हमें क्या निकाल लेना है, what is the number of ways of choosing 4 cards from a pack of 52 playing cards in how many of these 2 are red cards and 2 are black cards। तो इसको देख लेते हैं बच्चों। तो अगर हम इसको हम यहाँ से अगर चेक करें, ठीक है ना, यहाँ से अगर हम लोग चेक करें तो बात अगर कर ली जाए, ठीक है, ओके है, 52 C4 तो टोटल आ ही रहा है, उसमें तो आप बात उन्हीं में से, हाँ ठीक तो है, उन्हीं में से निकालना है। तो 2 रेड कार्ड हो तो टोटल क्या हो जाते हैं बच्चों, 2 कलर हो जाते हैं। कलर कौन कौन से होते हैं, रेड होता है और ब्लैक होता है। ये भी 26 है, ये भी 26 है। अब क्या कह रहा है, 2 आपको रेड सेलेक्ट करने हैं और 2 आपको ब्लैक सेलेक्ट करने हैं, तो एंड यानी कि दोनों दो दो होनी चाहिए। तो यानी 26 में से 2 रेड ले लीजिए, 26 में से 2 ब्लैक ले लीजिए और दोनों का एंडिंग कर दीजिए यानी मल्टीप्लाई, तो 26 C2 कर लेते हैं, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा 2 इंटू 26 C2 हो जाएगा। तो 2 into 26 into 25 upon 2 into 1 हो जाएगा और ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो 26 गुणे कितना हो जाएगा बच्चों, 25 हो जाएगा। तो 25 दूनी 50 और 25 छंग 150, ठीक है ना। और ये कितना हो जाएगा बच्चों आपका 650 आंसर आ जाएगा। तो फाइनल आंसर कितना हो जाएगा बच्चों, 650 आ जाएगा, ठीक है ना। अगले वाले पार्ट पे देखते हैं और इससे बात करते हैं। तो ये वाला अब क्या कह रहा है, cards are of the same colour. अभी दो कलर हम लोगों ने देखा था ना, कलर कितने हैं बच्चों हम लोग के, कलर हैं आपके रेड और ब्लैक। रेड कितने होते हैं 26 और ब्लैक कितने हैं 26। तो कह रहा है कि जो आप चार बॉल सेलेक्ट कर रहे हो, सॉरी चार पत्ते जो सेलेक्ट कर रहे हो 52 पत्तों में से, वो सेम कलर के हों, सेम कलर के हो। इसका मतलब दो ऑप्शन है हमारे पास, या तो चारों रेड हो या चार की चारों क्या हो बच्चों, ब्लैक हो जाए। पुनः बोलूंगी, या तो चारों रेड हो या तो चारों ब्लैक हो। और या में क्या करेंगे, दो ऑप्शन है तो प्लस करेंगे। तो बस 26 C4 कर लीजिए। तो 2 इंटू, एक मिनट, पिछले वाले मल्टीप्लाई था ना, तो मल्टीप्लाई किए थे कि नहीं किए थे, नहीं, ये तो स्क्वायर होगा ना, ओके ठीक है ना, वो एडिशन से हो गया कंफ्यूजन में, तो इसको हम सही कर लेते हैं, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ मल्टीप्लाई है ना, अगले वाले में वो आएगा, ठीक है ना। तो 26 C2 कितना हो जाएगा बच्चों, 26 इंटू 25 अपॉन कितना हो जाएगा 2 इंटू 1। तो इसका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि दो बार है ना, तो ये हो जाएगा आपका 13 गुणे 25 का स्क्वायर। तो 13 गुणे 25 का क्या कर लो, स्क्वायर कर लो, तो 13 का स्क्वायर 169 हो जाएगा और 25 का स्क्वायर 625 हो जाएगा। अब इन दोनों को क्या कर लीजिए, मल्टीप्लाई करके फाइनल आंसर दे दीजिए, ठीक है ना। तो इसको देखो अब मल्टीप्लाई ही करना पड़ेगा आपको, और कोई चारा नहीं है। तो 169 में आप तुरंत मल्टीप्लाई कर लीजिए 625 का, तो कितना आ जाएगा, बहुत बड़ा नंबर आ जाएगा आपका, ठीक है ना, ये आंसर हो जाएगा। अगला वाला जो आंसर निकाले तो वो तो अगला वाला करने के बाद पता चला था, तो सॉरी फॉर the inconvenience. तो ये हो जाएगा 26 C4, तो ये हो जाएगा बच्चों आपका 2 इंटू 26 C4, वहाँ तो 2 था ना, अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे 4 है, 26 into 25 into 24 into 23 upon क्या हो जाएगा बच्चों, 4 है, ठीक है ना, तो 4 यानी 24 हो जाएगा। तो एक 24 तो ऐसे ही कट जाएगा, एक 24 आपका ऐसे ही कट जाएगा। तो क्या कर लेना है, 26 गुणे 23 ही बस करना है। तो 26 गुणे 23 करके 25 दूनी 50 आप इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये आंसर आ जाएगा 29900 और ये आपको आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इसको देख सकते हो, ठीक है। अगले वाले प्रश्न पे चलते हैं ये। तो अगले वाले प्रश्न में चलने से पहले आपको ये बता देते हैं भैया, तो हमें नंबर ऑफ 5 कार्ड Combination निकालना, तो ये रहेगा आपका आज का सेशन, तो यहीं रखेंगे और अगली क्लास में प्रोबेबिलिटी शुरू करेंगे, ठीक है। 18 जनवरी को जो 4 बजे होगा सब मंडे को सेशन, प्रोबेबिलिटी की स्टार्टिंग होगी, बेसिक होगी, तो इसमें जुड़ना मत भूलिएगा। और ये आप माइंड ट्विस्टर करके लाइएगा कि 5 कार्ड को सेलेक्ट करना 52 कार्ड से, अगर एग्जैक्टली एक इक्का हो हर Combination में, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आप लोग करके आइएगा। और बेटा जाने से पहले सेशन को लाइक कर दीजिएगा, लोगों तक पहुंचा दीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी कर दीजिएगा, ठीक है ना। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया। और हम लोग अगली क्लास में मिलते हैं, मंडे को प्रोबेबिलिटी स्टार्ट करेंगे। ओके बच्चा लोग, बेटा लोग, बिटिया लोग, टेक केयर, बाय, नमस्कार। ओके।